नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे सपने में धलता हुआ या डूपता हुआ सूरज देखने का क्या मतलब होता है। विडियो शुरू करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है कि विडियो पसंद आने पर इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सपने में सूर्य को अस्थ होते देखना आशुब वशुब दोनों फल दे सकता है। यह आपके जीवन की स्थिती पर भी निर्भर करता है कि दूपता हुआ सूरज आपके जीवन पर क्या असर लाएगा। धलता सूरज देखने के मतलब अलग-अलग हो सकते हैं। कुछ अर्थों में यह संकेत करता है कि आपने एक अफसर खो दिया है। आप किसी काम को करने से चूप गए हैं। वही दूसरे अर्थों में धलते सूरज को चेतावनी के रूप में भी लिया जाता है। ऐसे में य अभी कामों में रुकावटे आ सकती हैं. अब बात करते हैं धलते सूरज देखने की शुबफल के बारे में. अगर कोई व्यक्ति सपने में अपने घर में से या घर की खिलकी में से धलता सूरज देखता है तो यह उसकी उम्र बढ़ने का संकेत होता है. इसके अलावा सपने म काफी समय से बुरे दौर से गुजर रहा था और ऐसे में वह सूरज को डूपते हुए देखता है तो यह उसके लिए शुप परिनाम देखा. दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. धन्यवाद.